अचलो वेल्कम टु फिलो मैं ड्रक्टर दक्षा आज आपको बताने वाली हूं एसी जी के बारे में हमने अभी तक हार्टे बारे में हरचीज को बढ़ाए like circulation with itsか formation ρείोड की sound के बारे में लेमफ के बारे में सो नम हमारी बॉड़ी के अंतर डिजीस होती है उनको हम identify कैसे करते हैं यह हम अपने हार्ट के circulation को identify कैसे करते हैं तो वो हम identify करते हैं with the help of ECG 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 actually क्या करता है कि हार्ट की electrical activity को major करने का काम करता है अब वो जो measurement होता है वो measurement करने की जो activity होती है वो कहलाती है electrocardiograph और उसकी जो image representation होती है जो आपने कई बार देखा होगा कि इस तरह की जो image ग्राफिकल इमेज हमारे पास आती है वो जो graphical image होती है जो हमारे graph पर बनी होती है उसको हम बोलते है electrocardiogram so now हमारे पास graph पर image है लेकिन उसके साथ graph word नहीं होगा वहां word यूज होगा gram electrocardiogram लेकिन जो activity है जिसके थू हम उस graph को plot कर सकते हैं उसको बोला जाएगा उस instrument को बोला जाएगा electrocardiogram this is the main cross point जिसमें जादा तर answer गलत आता है क्योंकि हम graphical representation की वज़े से उसको electrocardiogram बोल देते हैं और instrument को electrocardiogram बोल देते हैं यह point अब किसी का गलत नहीं होगा so now हम आगे बढ़ते हैं कि ECG का जो graph होता है उसको हम read कैसे कर सकते हैं this is ECG ECG के अंदर हमारे पास एक होती है P wave Q, R, S wave and then T wave जो P wave होती है यह indicate करती है आपके atrial depolarization यानि की auricle depolarization यानि की auricle contraction then यह जो हमारी QRS wave है that denotes ventricular depolarization यानि की ventricle contraction and जो T wave है यह represent करती है ventricular repolarization यानि की ventricles का relaxation अब जहां auricle जो है हमारे वो contraction में गए है उसके बाद का जितना भी portion है यानि की Q, R, S and T that is auricular deep repolarization यानि की auricle का relaxation अब आपको याद होगा हमने जहां पर heartbeats की बात करी थी वहां पर हमने कहा था there are four heartbeats S1, S2, S3 and S4 अब वो S1, S2, S3 and S4 ECG में कहा आती है देखिए हमारी S1 यहां होगी S2 यहां होगी S3 यहां होगी और S4 हमारी present होती है auricular deep polarization पर so auricular deep polarization S4 sound के लिए indicate करेगा जहां हमारा ventricular का deep polarization है वहां पर हमारे पास होगी S1 sound और उसके बाद जहां पर हमारी T wave है वहां S2 and S3 sounds आती है होग हमारा पूरा ECG जो है वह हमें clear हुआ होगा अब ECG का रोल कहां आता है ECG का रोल आता है हमारी disease को identify करने के लिए जो हमारी next video होगी उसमें हम comparative way में एक normal ECG को disease ECG के साथ compare करेंगे और वहां identify करेंगे कि अगर ECG में कुछ भी change आता है तो उसकी वज़े से हमें कौन सी disease हो सकती है so मिलते हैं हमारी next video में अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो like कीजेगा अपने दोस्तों के साथ share कीजेगा और हमारे चैनल को subscribe कीजेगा तिल देन अगर कोई भी doubt आता है तो आप पूछिए hashtag ask fillover